Hi friends, I am Garima. आज हम हैदराबाद का फेमस स्वीट डेजर्ट shahi tukda बनाएंगे। ये खाने में बहुत ही लजीज होता है और इसे बनाने में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स का यूज किया जाता है। इसकी लुकिंग इतनी रिच होती है, यदि आप किसी के सामने इसे प्रेजेंट करेंगे तो उसे पूछे बिना नहीं रहा जाएगा कि यम्मी डिलीशियस डेजर्ट का नाम क्या है।
लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
shahi tukda बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। अब उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि दूध में उबाल आने के बाद दूध पेंदे से ना चिपके। अब इसमें फुल फैट क्रीम वाला हाफ लीटर दूध डाल देंगे और दूध को बॉईल होने देंगे। दूसरी तरफ दूसरी गैस पर हमने शुगर सिरप रेडी करने के लिए कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। अब इसमें वन कप पानी डाल देंगे और साथ ही हाफ कप चीनी डाल देंगे और इसे चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि चीनी पानी में घुल नहीं जाती। साथ ही चाशनी में फ्लेवर के लिए वन फोर टी स्पून इलायची पाउडर डाल देंगे और पंद्रह से बीस केसर की पत्तियां डाल देंगे ताकि चाशनी में केसर व इलायची की खुशबू आ जाए। अब इसे हाई फ्लेम पे उबलने देंगे। तीन से चार मिनट तक इसे उबालना है। इस चाशनी का तार हमें नहीं बनाना है, हल्का पतला ही रखना है। चाशनी में उबाल आ गया है। अब इस स्टेज पर गैस को ऑफ कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। दूसरी तरफ कढ़ाई में डाले हुए दूध में भी उबाल आ गया है और इसे लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये पेंदे से ना चिपके। और साथ ही दस से पंद्रह केसर की पत्तियां एक बाउल में निकाल के उसमें थोड़ा सा कढ़ाई में से दूध डाल देंगे और उसे साइड में रख देंगे। थोड़ी देर बाद हम इसे कढ़ाई में डालेंगे, तब ये अच्छे से कलर छोड़ देगी। दूध को लगातार चलाने से जितना हमने दूध लिया था वो कम होता जा रहा है। अब इसमें हम वन कप फ्रेश मलाई जो घर की ही दूध की निकाली हुई है वो इसमें डाल देंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे। यहाँ पे दूध में हमने वन कप घर की फ्रेश मलाई डाली है जो सबके घर में आसानी से मिल जाती है। दूध में मलाई डालने से दूध भी गाढ़ा जल्दी हो जाएगा और हमारा टाइम भी सेव होगा। मलाई डालने से दूध में लच्छे बनेंगे और ये थिक वाली रबड़ी में कन्वर्ट हो जाएगा। यदि आप मलाई नहीं डालना चाहते तो उसकी जगह दूध की क्वांटिटी को डबल कर लें और उसे फिफ्टी परसेंट कम होने तक गैस पर पकाते रहें। दूध में मलाई को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को लो पर सेट कर देंगे और किनारियों से और बॉटम से दूध की मलाई को उतारते जाएंगे। अब हम रबड़ी में फ्लेवर के लिए वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर डाल देंगे और दूध में मिक्स कर देंगे और जो हमने केसर भिगोई थी वो भी इसमें डाल देंगे ताकि रबड़ी में केसर का कलर आ जाए। अब इसमें टू टेबल स्पून चीनी डाल देंगे। आप चाहे तो अपने टेस्ट के हिसाब से चीनी को बढ़ा सकते हैं। मैंने एक परफेक्ट मेजरमेंट लिया है जो कि मेरे हिसाब से बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे हम रबड़ी बना रहे हैं जिसके लिए दूध को हमें लगातार चलाता रहना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं कंटिन्यू दूध को लगातार चला रही हूँ। साइड में जो मलाई जमी हुई है उसे भी चम्मच से उतार के बीच में डाल रही हूँ ताकि रबड़ी लच्छेदार बने।
दूध गाढ़ा हो गया है। इस प्रोसेस में मुझे करीब 20 से 25 मिनट लगे हैं। अब इस स्टेज पर गैस को ऑफ कर देंगे और रबड़ी को थोड़ी देर के लिए कढ़ाई में ही छोड़ देंगे। ये थोड़ी नॉर्मल होने के बाद और थिक हो जाएगी। आगे के प्रोसेस के लिए मैं थ्री वाइट ब्रेड ले रही हूँ। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड का भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब सारी ब्रेड को बीच में से ट्रायंगल शेप में दो पार्ट में कट कर लेंगे। यहाँ पर ब्रेड की साइड्स हमें नहीं हटानी है। अब गैस पे एक पैन रख के उसमें हाफ कप घी डाल देंगे और गैस को लो फ्लेम पर सेट कर देंगे। घी गर्म हो गया है। अब ब्रेड के पीसेस को पैन में डाल देंगे और ब्रेड को घी में फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने फ्राई करने के लिए घी का यूज़ किया है क्योंकि इसका टेस्ट घी से बहुत ही बेहतर आएगा। ब्रेड को ऊपर और नीचे से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद ब्रेड को बाहर निकालकर इसी तरीके से बाकी की ब्रेड को भी घी में फ्राई कर लेंगे। आप चाहे तो ब्रेड को तवे पे या पैन पे भी घी से भी सेक सकते हैं, लेकिन shahi tukda का असली टेस्ट ब्रेड को घी में पूरा फ्राई करने से ही आता है, इसलिए मैंने ऐसा किया है। ब्रेड हमारी फ्राई हो गई है और जो हमने केसर वाली चाशनी बनाई थी वो भी रेडी है। अब एक एक करके ब्रेड को चाशनी में अच्छे से डिप कर देंगे और उसे जाली वाली चम्मच से बाहर निकाल लेंगे ताकि एक्स्ट्रा चाशनी कढ़ाई में ही गिर जाए। अब इसी तरीके से सारी ब्रेड को चाशनी में डाल के अच्छे से निकाल लेंगे। अब चाशनी में डिप करी हुई ब्रेड को एक प्लेट में लगा के उसके ऊपर रबड़ी स्प्रेड कर देंगे। अब इसी तरीके से बाकी की सारी ब्रेड में भी रबड़ी को स्प्रेड कर देंगे। सारी ब्रेड अच्छे से फ्राई हो गई थी और ब्रेड में भी स्टफ अच्छा आया है। अब इसे गार्निश करने के लिए मैं कटे हुए बादाम और पिस्ता इस पर स्प्रेड कर रही हूँ। आप कोई से भी ड्राई फ्रूट्स लेके इसे गार्निश कर सकते हैं। तो यहाँ पे हैदराबाद का फेमस shahi tukda बनकर रेडी है। देखने में ये इतना अच्छा लग रहा है। साथ ही हमने ब्रेड की बॉर्डर इसलिए नहीं हटाई थी ताकि ब्रेड में अच्छा स्टफ बना रहे। ब्रेड के ऊपर रबड़ी की मोटी लेयर हमने लगाई है और पीसेस भी इस तरीके से काटे हैं कि सिंगल पीस आप इजीली सर्व कर सकें। किसी भी फेस्टिवल पे या ओकेज़न पे shahi tukda आप बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो फटाफट से ये shahi tukda की recipe बनाएं और कमेंट में बताना मुझे ना भूलें कि shahi tukray की recipe आपको कैसी लगी। Thank you so much. जय जिनेंद्र।